हाय गर्ल्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आपका पेट मोटा है और साड़ी आप अच्छे से नहीं पहन पाते हो तो कुछ टिप्स एंड यहाँ पर जो आप देख रहे हैं शेप वेयर आप अपने लिए चूज़ कर सकते हैं। और ये शेप वेयर स्ट्रेचेबल है, नीचे से आपको कट मिल जाता है। अभी मैं आपको पहन के दिखाऊंगी क्योंकि इसमें फिटिंग काफ़ी अच्छी आती है। आप थोड़े से मोटे हो तो आपकी बॉडी थोड़ी स्लिम दिखती है इस तरीके से। यहाँ पर देखिए नॉट आप लगा सकते हो, डोरी मिल जाती है। वैसे इसमें आपको लास्टिक मिलती है, काफ़ी अच्छे से सेट हो जाती है। अगर स्लिम हो तो आप इस तरीके से पहन सकते हैं और अगर आपका पेट थोड़ा मोटा है तो आपको नॉट आगे की तरफ नहीं लगानी है, आपको शेप वेयर थोड़ा साइड कर लेना है। नॉट आपको साइड में लगानी है क्योंकि ज़्यादा पेट निकलने से आप जो साड़ी या प्लीट्स बनाओगे वो थोड़ा सी ऊंची हो जाएगी और वहाँ नॉट बांधोगे, वहाँ हमें एकदम स्लिम रखना है सामने की तरफ, जिससे फिटिंग अच्छी आए और अगर आप साड़ी पहनते हो तो लुक भी काफ़ी अच्छा आए। तो इस तरीके का शेप वेयर आप ले सकते हैं। शेप वेयर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए मेरी जो साड़ी है बिल्कुल सॉफ्ट है, silk है। और हाँ, अगर आपका थोड़ा पेट मोटा हो तो आप कुछ इस तरीके की साड़ी अपने लिए चूज़ करें, लाइट वेट चूज़ करें। कॉटन की साड़ी आप थोड़ा कम पहनें क्योंकि इस तरीके की जो साड़ी होती हैं आपकी बॉडी के अकॉर्डिंग सेट हो जाती हैं और कॉटन की जो साड़ियाँ होती हैं वो थोड़ी आपके शरीर को और हैवी बना देती हैं। यहाँ पर देखिए तो इस तरीके से। और ये साड़ी जब हम करते हैं नॉर्मली हम इस साइड से करते हैं ना, बट अगर आपका पेट मोटा है तो आपको सामने की तरफ इन करना स्टार्ट करना है इस तरीके से। आपका नेवल है वहाँ से आपको इन करना है, बिल्कुल साइड से आपको साड़ी इन नहीं करनी है क्योंकि अगर आप प्लेट्स बनाते हो साड़ी में, जब सेंटर प्लेट्स बनाते हो तो आपकी जो प्लेट्स हैं साड़ी एक तो कम हो जाती है क्योंकि ज़्यादा पेट निकलने के कारण आपका जो साड़ी का है फैब्रिक वो थोड़ा सा कम हो जाता है। और अगर आप साड़ी इन करते तो ऐसे झुक करके नहीं देखना है आपको, क्योंकि इससे आपकी साड़ी अगर झुकोगे तो साड़ी की लेंथ आपकी सही लगेगी। अगर आप अच्छी लेंथ चाहते हैं साड़ी की तो आपको एकदम स्ट्रेट होना है, अपनी बॉडी को एकदम स्ट्रेट होते हुए फिर देखना है नीचे की तरफ। इससे आपकी साड़ी की फिटिंग एंड लेंथ दोनों अच्छी आएगी। एंड जब बैक साइड से आप लेते हो इस तरीके से, साइड में आपको इस तरीके से झुककर नहीं देखना है, इससे लेंथ आपकी अच्छी नहीं आएगी। जब आप सीधे होंगे तो साड़ी छोटी हो जाएगी, जब आप नीचे मुड़ोगे तो साड़ी आपकी ठीक लगती है। तो ये प्रॉब्लम आती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
अब आपको फिनिशिंग के साथ अपनी साड़ी इन कर लेनी है कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर सामने की तरफ अब हम प्लीट्स तो अभी नहीं बनाएंगे, अभी मैं आपको पल्लू सेट करना बताऊंगी किस तरीके से करना है। यहाँ पर देखिए मेरा पल्लू है और यहाँ पर मैं नॉर्मली प्लीट्स बना रही हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो, बिल्कुल नॉर्मली आपको ले लेना है सारी प्लीट्स को। एंड इस तरीके से करते हुए बैक साइड से आपको फ्रंट में लेके आना है इस तरीके से। और साइड में जो फैब्रिक है उसको हम इस तरीके से पकड़ लेते हैं और लाते हुए आपको इस तरीके से साइड में थोड़ा सा ऐसे इन कर देना है, रफली इन करना है, क्योंकि हम यहाँ पर पल्लू की लेंथ देखने वाले हैं। पल्लू की हमें लेंथ कितनी लेनी है। यहाँ देखिए बहुत छोटी है, मैं इतनी छोटी नहीं लूँगी, क्योंकि अगर आपका पेट मोटा है तो आपको पल्लू की लेंथ थोड़ी ज़्यादा लेनी चाहिए या नी से भी आपको लंबा लेना है, क्योंकि ज़्यादा पेट निकलने के कारण आपका सामने का पार्ट ऐसे ऊंचा हो जाता है, तो आपकी लेंथ थोड़ी लंबी होनी चाहिए पल्लू की, क्योंकि पल्लू अगर छोटा होगा तो वो हमारा अच्छा नहीं लगेगा। इस इसलिए आपको पल्लू की लेंथ ज़्यादा लेनी है। अब साइड की फिटिंग देखते हैं, साइड की फिटिंग आपको कैसे करनी है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं साइड की फिटिंग अब लेना बताऊंगी आपको। साइड से बॉर्डर ठीक करते हुए सामने की तरफ लेके आना है इस तरीके से। यहाँ पर देखिए, यहाँ पेट मोटा है आपका, तो यहाँ सामने नॉर्मली मैं पिन लगाना बताती हूँ, आपको नहीं लगाना है। आपको क्या करना है, आपको साइड की फिटिंग का जो फैब्रिक है साड़ी का वो राइट हैंड की तरफ लेके आना है और वहाँ पर आपको एक छोटी सी पिन के साथ अटैच करना है, क्योंकि आपका पेट मोटा होगा, सामने की तरफ आप पिन लगाओगे तो वो साड़ी उठ जाएगी, फिटिंग अच्छी नहीं आएगी, इस तरीके से उठ जाएगी, वो नहीं आएगी फिटिंग अच्छी। साइड में लगाओगे तो फिटिंग काफ़ी अच्छी आएगी। इसलिए अभी जो फैब्रिक हमारा बच गया है उसकी हम प्लीटिंग करते हैं इस तरीके से। अपनी देखिए मैं कैसे पकड़ रही हूँ, दो फिंगर से आपको इस तरीके से पल्लू को पकड़ना है, इस तरीके से थंब से पकड़ना है और तीन जो फिंगर हैं उनको साइड में सपोर्ट के लिए यूज़ करना है इस तरीके से। तो प्लीट काफ़ी अच्छी बनती है। हमने जो पल्लू इन किया था, हमने जो सामने से इन करना स्टार्ट किया था, उससे हमारी एक प्लीट ज़्यादा ही बन जाती है अगर उस तरीके से आप इन करते हो। यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारी ये प्लीट्स बन गई। लास्ट के प्लीट्स काफ़ी कम हैं, इसके लिए मैं एक प्लीट खोल देती हूँ इस तरीके से। और इतना हमारा फैब्रिक बच गया है। तो यहाँ देखिए ये सेट नहीं हो रहा, बहुत ज़्यादा फैब्रिक बचा है। इसको मैं अभी सेट करना आपको बताऊँगी, इसको आप छोड़ दीजिए अभी। और जो हमारी प्लीट्स बन गई हैं उनको आप इस तरीके से थोड़ा सा झड़कते हुए, ये देखिए साइड की फिटिंग कितनी अच्छी आ रही है, प्लीट कितनी अच्छी आ रही हैं।
तो आप कुछ इस तरीके की साड़ी ही अपने लिए चूज़ करें। और जो ये फैब्रिक बच गया है उसकी मैं प्लीट्स बना के बताती हूँ किस तरीके से आपको सेट करना है। ऐसे दूसरे फिंगर से लेना है और यहाँ इक्वली प्लीट्स बनाते हुए सामने की तरफ लेके आना है। ये देखिए बड़ा प्लीट्स बना है, ये बहुत सबसे जितनी भी प्लीट्स हैं सभी से बड़ी प्लीट्स बनती है। और सभी प्लीट्स को जहाँ पर हमें इन करना है वहाँ से पकड़ना है इस तरीके से। यहाँ देखिए पेट हमारा निकला हुआ है तो हम नेवल से इधर नहीं करेंगे इन, हम क्या करेंगे जो हमारा नेवल है उसके उस साइड राइट हैंड की तरफ इन करना स्टार्ट करते हैं सारी प्लीट्स को। तो साइड की फिटिंग आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी आती है। इसीलिए आपको बिल्कुल फ्रंट में अपनी प्लीट्स को इन नहीं करना है और वहाँ पर एक छोटी सी पिन के साथ अटैच करना है सारी प्लीट्स को। ये सबसे अच्छा पॉइंट है आपके लिए। आपको एकदम सामने की तरफ प्लीट्स इन नहीं करनी है। और जब आप इन करते हो प्लीट को तो यहाँ पर आप थोड़ा सा सांस को ऊपर की तरफ खींचें, जिससे आपका जो स्किन है, जो पेटीकोट है, उसमें थोड़ा गैप हो जाता है और ईजिली आप इन कर सकते हो। ज़बरदस्ती जो करते हैं ना इन, वैसे प्लीट्स ख़राब हो जाती हैं, अच्छे से इन नहीं होती हैं। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है। और साइड की फिटिंग आप देख रहे हो, ऐसे फिटिंग आएगी आपकी अगर थोड़ी सी प्लीट्स आपको साइड में इन करते हो तो। अब बैक साइड से आपको इस तरीके से बॉर्डर लेके आना है, सामने की तरफ अच्छे से सेट करना है। आप चाहें तो फ्री पल्लू भी ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने साइड से जो बॉर्डर आता है, नीचे साइड की फिटिंग जो आती है, उसको यहाँ सामने की तरफ अच्छे से आप थोड़ा टाइटली अपने पल्लू में, पल्लू को ब्लाउज के साथ अटैच करोगे ना तो जो साइड की फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी आएगी, वहाँ हमारा टाइट हो जाएगा इस साइड में और फिटिंग अच्छी आएगी। पल्लू हम अटैच कर लेते हैं इस तरीके से। तो फ्री पल्लू आप इस तरीके से ले सकते हो फिटिंग के साथ। यहाँ देखिए काफ़ी अच्छी फिटिंग आई है। अब काफ़ी गर्ल्स जो हैं फिटिंग इस तरीके से फ्री पल्लू नहीं लेती हैं। फ्री पल्लू नहीं लेती हैं तो मैं आपको प्लीट लेना भी बता देती हूँ, इसी में आपको मैं प्लीट्स लेनी बताती हूँ। यहाँ देखिए मेरा पल्लू फ्लोर से टच हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, ऊपर से हमने जितनी बॉर्डर है उतनी प्लीट्स हम लोग बनाते जाते हैं इस तरीके से बनाते हुए। यहाँ पर देखिए बनाते जाएं और आप देखते जाइए नीचे की तरफ जो लेंथ है पल्लू की बराबर आनी चाहिए, थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा तो चलेगा, बट आपकी थोड़ी बराबर ही आनी चाहिए। ऐसे ईजिली प्लीट्स बन गई। पहले से हमारा जो पल्लू का बॉर्डर था वो अटैच था और जो एक्स्ट्रा हमने जो प्लीट्स बनाई हैं उनको भी इस तरीके से सेट करते हुए काफ़ी अच्छे से सेट हो गई। सेट करते हुए हम वहाँ पर एक छोटी सी पिन के साथ अटैच कर देते हैं पल्लू को।
इस तरीके से। फिटिंग बहुत अच्छी आती है। आपका पेट मोटा है फिर भी आप ये, मैंने बहुत सारी इसमें पॉइंट्स बताए हैं, उनको ध्यान रखते हुए अगर आप साड़ी पहनोगे बहुत अच्छे से पहन पाओगे। और सामने से आप इस तरीके से जो प्लीट्स आती हैं उनको इस तरीके से आगे की तरफ खींचोगे ना तो साइड से आपकी फिटिंग भी टाइट होती जाएगी और साड़ी का लुक भी बहुत अच्छा आएगा। और वहाँ पर एक छोटी सी पिन अटैच कर दो, ऊपर से प्लीट्स हटा के, ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये फिटिंग आ गई। यहाँ पर देखिए मोटा पेट होने के कारण अगर आपकी साड़ी की फिटिंग अच्छी नहीं आती है तो आप कुछ गलतियाँ करते हो, उन गलतियों को दोहराएँ ना। और जो यहाँ पर मैंने पॉइंट्स बताए हैं उस पॉइंट से ही साड़ी आप पहनोगे तो फिटिंग के साथ साथ आपकी साड़ी का भी लुक काफ़ी अच्छा आएगा, आपका भी लुक काफ़ी अच्छा आएगा। यहाँ देखिए साइड की फिटिंग के साथ साथ आप पूरा मेरा लुक देख सकते हैं। स्पेशली मैं लेके आई हूँ, मेरे पास काफ़ी दिन से कमेंट्स भी आ रही थी, मैम हमारा पेट मोटा है तो हम साड़ी कैसे पहने। तो ये तरीके हैं जो मैंने आज आपके साथ शेयर किए हैं, पहन सकते हो इन तरीक़ों से, फिटिंग काफ़ी अच्छी आती है। और कुछ टिप्स ऐसे भी हैं, साड़ी आपको कैसी चुननी चाहिए, आपको साड़ी ज़्यादा हार्ड नहीं चुननी चाहिए, आपको कॉटन की साड़ी ज़्यादा नहीं पहननी है जो आपको और भी हैवी बनाए, आपके पेट को थोड़ा और हैवी करे। आपको साड़ी चूज़ करनी है, नेट की चूज़ कर सकते हो आप, शिफॉन चूज़ कर सकते हो, सॉफ्ट जॉर्जेट चूज़ कर सकते हो, सॉफ्ट silk चूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैंने साड़ी पहनी है silk की, तो कुछ इस तरीके की साड़ियाँ आपकी बॉडी को और भी स्लिम दिखाती हैं, आपके पेट को और या आपकी बॉडी को हैवी नहीं दिखाती हैं। तो अपने लिए जब साड़ी कभी लेते हो तो इस तरीके की आपको चूज़ करनी चाहिए जो आपकी साड़ी तो आप पहनो बट फिटिंग के साथ पहनो और लुक भी काफ़ी अच्छा आता है। साड़ी की जो प्राइस है वो मायने नहीं रखता, साड़ी आप कैसे पहनते हो, किस तरीके से पहनते हो वो मायने ज़्यादा रखता है। तो कम प्राइस की भी साड़ी पहनो बट फिटिंग के साथ पहनोगे तो लुक और तारीफ़ आपको दोनों ही मिलेंगी। बस ये कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। आपको जो भी पॉइंट्स समझ में नहीं आते हैं, और मैं जल्दी ही पेटीकोट की वीडियो लेके आऊँगी, किस साड़ी के साथ आपको कैसी पेटीकोट पहनना चाहिए, और मैं लेके आऊँगी। ये काफ़ी दिन से मेरी एक बहुत ही प्यारी सी आ, क्या बोलें सब्सक्राइबर हैं, वो मुझे कमेंट कर रही हैं, मैं उनके लिए ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। Thanks for watching, bye bye, take care, love you.